Hello dear friends, viewers, welcome to Jhalak lifestyle Jyotish channel. आज का विषय कोरोना की लहर, HYPOTHESIS VS PREDICTION। दोस्तों, जैसे कि पहले जुलाई में भी, जून में जो सूर्य ग्रहण हुआ था तो उस समय भी मैंने वीडियो बनाई थी और लास्ट दिसंबर का जो सूर्य ग्रहण था उस समय भी मैंने कहा था कि ऐसी पत्री वाले लोग हो जाएं 108 दिन सावधान। तो दोस्तों, जैसा आप लोगों ने देखा ही है कि मार्च तक पहले जो है बढ़ा और उसके बाद कुछ समय कम हुआ और उसके बाद जून के बाद में जो है फिर इस सब इस बारे में तरह-तरह की एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस भी रही एस्ट्रोलॉजर्स की और साइंटिफिक बेस्ड HYPOTHESIS भी आई। दोस्तों, ये दोनों ही चीजें, चाहे PREDICTION है चाहे HYPOTHESIS है, ये दोनों ही प्रायर नॉलेज के आधार पर ही होते हैं। जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नॉलेज है उस पर ही आधारित होती है। ASTROLOGY भी आप सभी जानते हैं कि ये पहले से हमारे ऋषि मुनियों, योगियों, विजनरीज द्वारा जो कैलकुलेशन के आधार पर, समय के आधार पर जो उन्होंने कहा, वह जो है आज की तारीख में हम उसको स्टडी करके और भविष्यवाणी के रूप में आपको बताते हैं। उस नॉलेज के साथ-साथ हम गोचर का अध्ययन करते हुए आपको प्रेडिक्शंस देते हैं। HYPOTHESIS का भी ऐसा ही है, जैसा कि आपने देखा कि कोरोना के केस में कहा गया कि भाई जब गर्मी बहुत ज्यादा हो जाएगी तो जो है कम हो जाएगा, कोरोना खत्म हो जाएगा। फिर एक दूसरी HYPOTHESIS आई कि नहीं, जुलाई से जब बारिशें शुरू होंगी तब जो है कोरोना का कहर कम होगा। और उसके बाद में फिर ये हुआ कि नहीं, अब सर्दी आएगी तो सर्दी में जो है कोरोना का कहर कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने देखा कि समय-समय पे अलग-अलग HYPOTHESIS आई, वह कितनी सत्य साबित हुई वे आप सभी जानते हैं, उस पे मेरा विवेचना करना नहीं है। लेकिन अफसोस की बात ये कि आप गूगल बाबा की मदद लें, गूगल बाबा की शरण में जाएं, तो आप देखेंगे कि हमारे सो कॉल्ड बुद्धिजीवियों ने हमारी ASTROLOGY, न्यूमरोलॉजी या टेरो रीडिंग को, इन विधाओं को जो है स्यूडो साइंस कह दिया है। दोस्तों, बहुत आहत हुआ मुझे, मैं बहुत दुखी हुई ऐसा सब पढ़ करके। और कुछ बुद्धिजीवियों ने अपनी PAIN से बहुत ही जहर उगला है। उनकी PAIN जो है इतनी ज्यादा जहरीले शब्दों उगले कि बहुत ही आहत हुई। तो दोस्तों, अफसोस होता है मुझे, ASTROLOGY में क्लियर PREDICTION है और रादर एक स्टडी है कि बुध जो है बुद्धि देता है और बृहस्पति जो है ज्ञान देता है। तो जब वो किसी इंसान का बुध और बृहस्पति दोनों ही सबल हों तो वह व्यक्ति बहुत ही इंटेलेक्चुअल होता है, वास्तव में बुद्धिजीवी होता है, जो कि बुद्धि और ज्ञान दोनों से परिपूर्ण होता है। सिर्फ बुद्धि से आप बुद्धि बल पा सकते हैं, लेकिन जब बुद्धि के साथ बृहस्पति भी जुड़ता है, बुध और बृहस्पति दोनों जुड़ते हैं, तो जो इंसान होता है, जातक होता है, वह बहुत ही एनालिटिकल होता है और उसकी एनालिसिस में बहुत ही कंस्ट्रक्टिव एनालिसिस होती है। जहां पर बुध खाली है, वह उसकी एनालिसिस जो है वह सिर्फ क्रिटिकल हो जाती है। तो इंसान जो है क्रिटिकल हो जाता है। तो इस प्रकार से मैं यहां पर ऐसे बुद्धिजीवियों को मैं स्यूडो बुद्धिजीवी बोलूंगी, स्यूडो इंटेलेक्चुअल्स बोलूंगी या आधे अधूरे इंटेलेक्चुअल बोलूंगी, जो कि इतनी उच्च विधाओं को जिनका कि उनको ज्ञान नहीं है, वैदिक ASTROLOGY और ज्योतिष की दूसरी विधाएं जैसे कि न्यूमरोलॉजी और टैरो रीडिंग या फेंगशुई भी हम कुछ हद तक कहें तो उसमें माना जाएगा। और भी बहुत सारी विधाएं हैं, इसमें हम केपी भी कहेंगे, जेमिनी, ये सारी ही विधाएं जो हैं बहुत ही सुंदर फैक्ट बेस्ड और सत्यतापूर्ण है, कैलकुलेशन बेस्ड है। मैंने अपनी एक वीडियो में डाला भी है कि जो हमारी ज्योतिषी विद्या है वो अपने आप में कैलकुलेशन से परिपूर्ण है। दोस्तों बात करते हैं, मैं अपनी एनालिसिस की बात करती हूँ। अभी 14 दिसंबर को जो है सूर्य ग्रहण आने वाला है। मुझे समझ में नहीं आता कि जो लोग साइंस को कहते हैं, वो कहते हैं जी देखिए साइंस में तो लोग जो हैं नई से नई दवाई लेने की कोशिश कर रहे हैं कोरोना के खिलाफ, तो बात समझ में आती है कि साइंस जो अपना सही काम कर रहा है। और ASTROLOGY में, न्यूमरोलॉजी में क्या है साहब, लोगों ने कुछ भी प्रिडिक्ट कर दिया। न्यूमरोलॉजी में लोगों ने कह दिया कि जी साहब 21 दिन का जो लॉकडाउन है वो जस्टिफाइड है क्योंकि कोविड नाइन्टीन का जो है 21 नंबर बनता है। किसी ने कहा जी 2020 जो है 4 नंबर्स बनते हैं इसलिए 40 डेज का जो है, अ, लॉकडाउन हुआ, वह हुआ।
तो इस वजह से लोगों का ये कहना है, जो सो कॉल्ड स्यूडो बुद्धिजीवी है, उनका ये कहना है कि ये तो तीर तुक्का है जी, जब चाहे जो कह देते हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों, ऐसा नहीं है। बात यह है कि गहन अध्ययन अगर किसी व्यक्ति का नहीं है, उसको उस विद्याओं के बारे में पता नहीं, आपने सिर्फ एक क्रिटिकल इवेल्युएशन करी, आपने एक एज ए क्रिटिक आपने इवेल्युएट किया कि आपने कहा साहब चार नंबर को लेकर के चले, तीन नंबर को लेकर के चले, तो ये आपका एक क्रिटिकल इवेल्युएशन है, आपका थॉरो स्टडी नहीं है। न्यूमरोलॉजी के बारे में आपकी थॉरो स्टडी नहीं है, वैदिक ASTROLOGY के बारे में आपकी स्टडी नहीं है, आपको ज्ञान प्राप्त नहीं है, इसलिए आपने जो है बहुत क्रिटिकली उसको इवेल्युएट कर दिया। अब मैं पूछना चाहती हूँ कि जो प्रिडिक्शंस आई, जो HYPOTHESIS आई कि गर्मियों में कम हो जाएगा, फिर गर्मी में जून में जो है कोरोना खत्म हो जाएगा, तो क्या खत्म हो गया? फिर दूसरी HYPOTHESIS आती है कि क्या जब रेनी सीजन आएगा, ह्यूमिड होगा, तो उस समय खत्म हो जाएगा। कैसा हुआ? और हमारे देश में ही नहीं, वर्ल्ड ओवर आप देखिए, आप कहीं का भी डेटा मुझे दे दीजिए कि ऐसा हुआ हो। थर्डली जो है विंटर्स आएंगी तो हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहली बात, बीइंग ए साइंटिफिक पर्सन, यह भी मैं यहां क्लियर कर दूं, पहले भी मैंने वीडियोस में बताया है, वायरस का गर्मी सर्दी ह्यूमिडिटी से कुछ लेना देना नहीं है। वायरस का जीनोमिक स्ट्रक्चर है, उसका ह्यूमिडिटी, गर्मी, सर्दी, कोल्ड, इससे कोई लेना देना नहीं। सेकेंडली, वायरस जब भी किसी लिव, लिविंग सेल के कांटेक्ट में आएगा तभी वह इफेक्टिव होता है, तभी वह मल्टीप्लाई करता है। अगर वो बाहर किसी चीज पर, प्लास्टिक शीट पर या, या नॉन लिविंग इनऑर्गेनिक प्रोडक्ट के ऊपर है, इनऑर्गेनिक पदार्थ पर है, तो वायरस वहां मल्टीप्लाई नहीं करता, वैसा ही पड़ा रहेगा और हो सकता है कि वह जो है डेड हो जाए पड़ा पड़ा, या फिर उसमें जो है म्यूटेशन हो। तो पहली बात तो कैरेक्टरिस्टिक वायरस की। दूसरी बात HYPOTHESIS आपने तीनों देख ली, उसका ना इफेक्ट होना था ना हुआ। हाँ, लेकिन ये जैसा मैंने पहले कहा कि प्रायर बेस्ड, पहले से जो नॉलेज है उसके आधार पर, क्योंकि और organisms, bacteria, fungus, lichens, other जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, मोल्ड्स, जो कि हमारे पदार्थों को खराब करते हैं, इन्फेक्शन फैलाते हैं, बीमारियां फैलाते हैं, प्लांट्स को या फूड प्रोडक्ट्स को, वह इन तीन फैक्टर से प्रभावित होते हैं और उनको हम लोग लैब में स्टडी भी करते हैं कि कितने परसेंट ह्यूमिडिटी पे क्या हुआ और कितने परसेंट जो है, अ, वाटर कंटेंट था और कब इतनी हीट देने पे क्या हुआ, तो वो उसका बिहेवियर है, तो वो प्रायर नॉलेज है, उसके बेस पे ये HYPOTHESIS आई कि गर्मियों में कम होगा, बरसातों में कम होगा या सर्दियों में कम होगा। दोस्तों ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं।
अब बात करते हैं PREDICTION की। Being astrologer, being scientific person, मैंने आपको बताया, कैरेक्टरिस्टिक बताया। अब बात करती हूं मैं एज ए एस्ट्रोलॉजर। मैंने अपनी पहले भी वीडियो में बताया था कि सूर्य ग्रहण किस परिस्थिति में हुआ है उससे दो महीने, दो संक्रांति पहले, क्योंकि सूर्य की संक्रांति होती है, हर संक्रांति पे सूर्य अगली राशि में जाता है, तो सूर्य संक्रांति से दो सूर्य, अगर कोई भी सूर्य ग्रहण, और सूर्य ग्रहण जो है वह अमावस की तिथि में होता है, ये मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। साइंटिफिकली, एस्ट्रोलॉजिकली मेरी वीडियोस हैं, आप देखिएगा, यहाँ आपको मिल भी जाएगा रेफरेंस। तो दो संक्रांति पहले अगर सूर्य ग्रहण एक सिंपल सूर्य ग्रहण नहीं है, मतलब कि सूर्य चंद्र अमावस पे होना है तो सूर्य चंद्र एक राशि में होंगे और राहु या केतु साथ में होगा तो सूर्य ग्रहण होगा। इसी वजह से हर वर्ष सूर्य ग्रहण अवश्य होता है, क्योंकि घूमते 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 सूर्य ने उस राशि में पहुंच ही जाना है जहां पर राहु स्थित है, तो सूर्य ग्रहण होगा इस बार, और या केतु है, तो इसी प्रकार से एक या दो और कई बार ज्यादा भी ग्रहण पड़ते हैं। तो अब बात करते हैं, सूर्य ग्रहण अभी जून में हुआ था जबकि राहु के साथ आए थे तीन नंबर की राशि में, मिथुन राशि में। अब जो सूर्य ग्रहण है दिसंबर में वृश्चिक राशि में घटने जा रहा है, जहां पर कि आठ नंबर में केतु अभी तेईस सितंबर को आए पहुंचे हैं। केतु के साथ मिलकर के सूर्य जो है ग्रहण बनाएंगे और चंद्रमा भी उस दिन जो है वृश्चिक राशि में होंगे। लेकिन वहां पर दो और राशि हैं, और आपको डिटेल में मैं सूर्य ग्रहण की एक अलग आपको वीडियो मिलेगी। यहां पर हम बात कर रहे हैं HYPOTHESIS एंड PREDICTION की। तो PREDICTION में मैंने बताया था कि जब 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 सूर्य ग्रहण एक साधारण सूर्य ग्रहण नहीं होगा, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा या बहुत ज्यादा ग्रहों से, उसमें ग्रह हमारे नौ ग्रहों में से मैक्सिमम ग्रह जो हैं उसकी चपेट में आएंगे, तो वह उतना ज्यादा घातक होगा। लास्ट दिसंबर वाला दो हज़ार उन्नीस वाला, उसमें सात ग्रहण थे, सात हमारे जो ग्रह थे वह उसमें सम्मिलित थे। जून वाले में छह प्रभावित हुए, इस वाले में ग्रह में जो है हमारे फिर से जो है पांच प्लैनेट्स आएंगे। तो दोस्तों जब हम बात करते हैं ये कॉम्प्लिकेटेड, ये भी शुभकारी नहीं है और पूर्ण ग्रहण है। पूर्ण ग्रहण है हमारे देश में नहीं दिखेगा, वह बात अलग है। पूर्ण ग्रहण है, इससे दो संक्रांति पहले से कोई भी परेशानी बढ़नी हो वो बढ़ेगी और बाद में तीन संक्रांति तक उस सूर्य ग्रहण का प्रभाव रहता है। ये मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया वीडियो में। तो यही हुआ इस बार भी दोस्तों, जब सूर्य ग्रहण के बाद आप देख लीजिए, जून वाले सूर्य ग्रहण के बाद आप देखिए कि जुलाई और अगस्त और सितंबर तीन संक्रांति आई, तीन संक्रांति में भी आप देखिए कि कोरोना का कहर कम नहीं हुआ, थोड़ी कमी हुई लेकिन पूरी तरह से कोरोना समाप्त नहीं हुआ। बहुत उम्मीद थी एस्ट्रोलॉजर्स को कि 23 सितंबर को जब राहु और केतु मूव करेंगे तो कोरोना कम होगा, लेकिन मैंने उस पर कोई वीडियो नहीं डाली क्योंकि मुझे मालूम था मेरी PREDICTION, जैसा कि शास्त्रों में इंगित है दोस्तों, PREDICTION के साथ साथ मैं बहुत सारा लेखा जोखा, being a scientific person, researcher, मैं बहुत सारा लेखा जोखा जो हूं शास्त्रों में दिया गया भी लेकर के चलती हूँ, जिसमें कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र ये मुझे मिला कि सूर्य संक्रांति के दो महीने पहले और उसके बाद में, सूर्य ग्रहण की दो संक्रांति पहले और तीन संक्रांति बाद तक इफेक्ट रहेगा। इसलिए मैंने जू, जू, जून के बाद में मैंने कोई PREDICTION नहीं डाली और मैंने सितंबर में भी नहीं डाली, जबकि 23 सितंबर को राहु और केतु मूव कर रहे थे, क्योंकि मुझे मालूम है कि नवंबर में फिर से सूर्य ग्रहण आ रहा है और उसकी दो संक्रांति शुरू हो चुकी है। और जो ये सूर्य ग्रहण है ये फिर से जो है एक तो वृश्चिक राशि में घटित हो रहा है और मूल नक्षत्र में भी। तो ये एक साधारण ग्रहण नहीं है और पूर्ण ग्रहण भी है। तो उसकी दो संक्रांति कहां से शुरू हुई दोस्तों? फिर से शुरू हो गई, जिसमें कि अक्टूबर और नवंबर आया। दिसंबर में तो ग्रहण आ ही रहा है, तो अक्टूबर और नवंबर में। और दोस्तों जो नवंबर की संक्रांति थी, सूर्य संक्रांति, जो कि 16 तारीख को, जो कि संडे को रही, संक्रांति वाले दिन, जिस दिन कि एक बड़ा ही अजीब सा योग है, कॉम्बिनेशन है, अमावस का होना और साथ में संक्रांति का होना, जो कि एक शुभ योग नहीं माना गया, तो वह भी शुभकारी नहीं था। तो वह भी मैंने अपनी PREDICTION में मेरी नजर में था, इसलिए मैंने वह नहीं डाला। लेकिन यहाँ पे मूलभूत ये तो मुझे डालना ही था कि HYPOTHESIS और प्रेडिक्शंस में फर्क क्यों है। ये वीडियो तो मुझे आप तक पहुंचानी ही थी, लेकिन जब ये मुझे अचानक से कुछ लिटरेचर पढ़ने को मिला तो मुझे बहुत अफसोस हुआ। तो मैंने कहा कि मैं इस पर भी आपसे चर्चा करूं। तो दोस्तों इस तरह से मैं हम्बली रिक्वेस्ट करूंगी और उम्मीद करूंगी कि ये वीडियो मेरी बहुत दूर दराज तक जाएगी और लोगों तक पहुंचेगी जो कि स्यूडो बुद्धिजीवी हैं। बुद्धिजीवी तो हैं, बुद्ध की उनके पास कृपा है, वो खाली क्रिटिकली इवेलुएट करते हैं, कंस्ट्रक्टिवली इवेलुएट नहीं करते। तो उम्मीद करती हूँ कि उन तक भी मेरी ये वीडियो पहुंचेगी और इस तरह से आगे से वह ASTROLOGY, न्यूमरोलॉजी या अन्य विधाओं को क्रिटिसाइज इतना बुरी तरह से नहीं करेंगे, अपनी कलम से, अपनी कलम को इतना जहर नहीं उगलेंगे इन विधाओं के खिलाफ। ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ। इसलिए यहाँ पर यह मेंशन करना बहुत जरूरी है। अब दोस्तों बात रही PREDICTION की कि ये कब खत्म होगा। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि हमारी जो नवरात्र आएंगी, चैत्र नवरात्र आएंगे, उस समय में जो है हमारा देश जो है एक अपनी वैक्सीन के साथ एक तरह से साइनोस्योर, जिसे कि हम कहेंगे चमकता हुआ सितारा आकाश में, जिसे साइनोस्योर कहा जाता है, हमारा देश, भारत देश एक साइनोस्योर के रूप में चमकेगा एक अच्छी मेडिसिन लेकर के। आप देख ही रहे होंगे मीडिया में बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं, वेरियस काइंड्स फॉरेन कंट्रीज ने भी बनाई है और हमारे देश ने भी कई वैक्सीन्स पर बहुत ही सीरियस वर्क चल रहा है और ट्रायल भी चल रहा है। अब दोस्तों यह समय बृहस्पति भी नीच में है, बृहस्पति और शनि एक साथ में है, और यह बृहस्पति नीच में अवश्य है दोस्तों, लेकिन बृहस्पति और शनि की युति, जो कि मैंने पहले भी वीडियो में एक बताया था, जब लास्ट ईयर जो पिछले समय में छह महीने पहले भी जब बृहस्पति और शनि की युति थी, तब भी मैंने कहा था कि उस समय में वैक्सीन पे बड़ी तेजी से काम होगा। अब फिर वह समय आया है जब बृहस्पति और शनि मकर राशि में युति कर रहे हैं। अभी बृहस्पति, तो इससे जो है वैक्सीन का जो, जो फाइनल वर्क है हमारे देश में बहुत तेजी से होगा और नव वर्ष में, नव संवत्सर में, चैत्र माह तक जब हमारे नव, नवरात्रि आएंगे तब तक हमारा देश एक वैक्सीन के साथ पूरी तरह से जो है हाजिर होगा। देश में, विदेशों में, हर तरफ पूरे संसार में हमारा देश जो है उभरेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से अभी ये फिर से फैल रहा है। देखिए कि दिल्ली में अब चर्चा ये चल रही है कि बाकी स्टेट्स में नहीं फैल रहा, दिल्ली में फैल रहा है। अब दोस्तों हम देखते हैं अपने भारत देश की पत्री के हिसाब से फिर से। पहले भी मैंने कहा था कि हमारे देश में यह महामारी नहीं होगी, बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होगा, और जो कि आप देख ही रहे हैं कि उस जैसा कि और कंट्रीज में, इटली में और विदेशों में जितना हुआ है हमारे देश में उतना नहीं हुआ। लेकिन इस समय में जबकि राहु जो है दो नंबर में मूव कर चुके हैं, वृष राशि में आ चुके हैं, तो यहां पर दोस्तों अब हमारे देश में जो है नॉर्थ ईस्ट में और वेस्ट में, साउथ वेस्ट में इसके बढ़ने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। नॉर्थ में बढ़ेगा, नॉर्थ ईस्ट में बढ़ेगा, साउथ वेस्ट में बढ़ेगा, वेस्ट जो हमारा, जहां की हमारा बंगाल आ जाएगा और प्रदेश आएंगे, उस साइड में जो है यह कोरोना बढ़ेगा। इस तरह से आप देख ही रहे हैं कि दिल्ली में फिर से ये लहर है। तो दोस्तों इस प्रकार से यह वीडियो मैं यहाँ समाप्त करती हूँ, लेकिन फिर भी दुआएं करते हुए और अपनी PREDICTION को लेकर के कि आप देखेंगे जल्दी ही यह फरवरी के बाद में फिर से जो है कम होगा। अभी जो हमारा जो सिचुएशन है, जो हमारे देश की अगर हम पत्री को देखते हैं तो उसके हिसाब से मैंने आपको डायरेक्शंस बताई कि किस किस डायरेक्शन में यहाँ पर बढ़ने के चांसेस हैं। तो हमारे उन प्रदेशों को सजग होना चाहिए, अपनी मेडिकल जो सर्विसेज हैं उनको स्ट्रॉन्ग करना चाहिए और एज ए सिटीजन ये हम सभी लोगों की ज़िम्मेदारी भी है। आप देखिए जैसा दिल्ली में हुआ, त्योहारों के टाइम में छूट दी गई और बहुत ही अफसोस की बात है कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने पहले ही बोल दिया था, ऑलमोस्ट एक महीना पहले जो है बोल दिया था कि भाई अब त्योहार आने वाले हैं तो आप ढिलाई नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी आपने देखा कि दिल्ली में इतने वीडियोस वायरल हुए कि लोगों ने मास्क नहीं लगाए, लोगों ने एकदम से लापरवाही की, तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है दोस्तों? ठीक है, सरकारें हैं, वह अपने कर रही हैं, फिर से लॉकडाउन लग जाएगा और क्या कर सकते हैं सरकारें, क्या कर सकती हैं। लेकिन बार बार एडवाइजरीज आने के बावजूद भी जनसाधारण को नहीं प्रभाव पड़ा। तो दोस्तों हमें भी सोचना होगा एज ए सिटीजन्स हमारा क्या कर्तव्य है, ये हमारा भी कर्तव्य है कि हम इस बीमारी को हमारे देश में महामारी बनने से रोकें और सरकारों का साथ दें और एडवाइजरीज को यूज करें। सिंपल तीन ही तो एडवाइजरीज हैं, एक सिर्फ आपको जो मास्क लगाना है, दूसरा आप अपने हाथों को साफ रखें, अगर आप घर से बाहर कहीं जाते हैं तो हाथ डेफिनेट है आपके कहीं लगे होंगे, आप सबसे पहले आकर के हैंड वॉश करें अपने, और दिन में भी आप तीन चार बार हैंड वॉश करें, इतनी सी बात है। और दूसरा आपको SOCIAL डिस्टेंस मेंटेन करना है, आप बाजार जाएं, शॉपिंग जाएं, कहीं भी आप जाते हैं तो SOCIAL डिस्टेंस मेंटेन करें, दैट्स ऑल. सिर्फ तीन ही तो एडवाइजरीज हैं। तो दोस्तों दुआएं करते हुए, शुभकामनाएं देते हुए, ये एक मेरी एनालिसिस, एक विवेचना, HYPOTHESIS VS ASTROLOGY PREDICTIONS। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा मित्रों शेयर कीजिएगा ताकि लोगों को पता लग पाए और लोग ऐसे ही हताश ना हो ASTROLOGY के नाम पर या एस्ट्रोलॉजिकल विधाओं को लेकर के। Thank you, thank you very much for watching the video and sharing it.